नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर जिते इंद्र पांडे है और मैं उत्रक्षन मुक्त विश्विद्याले में असिस्टिंट प्रोफिसर की रूप में कारियर रत हूँ अब तक हम सिस्टम सौफ्ट्वेर के बारे में चर्चा कर रहे थे चर्चा को आगे बढ़ाते हुए हम उपरेटिंग सिस्टम के विभिन प्रकारों एवन उनके द्वारा संपादित किये जाने वाले प्रमुक कारियों की चर्चा करेंगे इस लेक्चर को देखने और सुनने के बाद आप विभिन प्रकार के उपरेटिंग सिस्टम के बारे में जान पाएंगे। आप Personal Operating System, Network Operating System और Handheld Operating System के बीच अंतरिस्पष्ट कर पाएंगे आप Operating System द्वारा संपाधित किये जाने वाले विभिन कारियों जैसे Memory Management, Resource Management, User Management आधी के बारे में विस्तार पूरुवक चर्चा कर पाएंगे आईए अब हम लेक्चर की शुरुआत विशिष्ट उद्देश्यों के लिए विक्षित किये गए कुछ Operating Systems की परताल से करते हैं Macintosh या Mac और IBM Personal Computer हाड़वेर और सौफ़वेर कॉन्फिगरेशन के साथ काम करते हैं इसे Platform कहते हैं Platform, Computer द्वारा अपेक्षित वो हाड़वेर और सौफ़वेर हैं जो इसे कारिक करने की शमता प्रदान करते हैं उधारण के लिए Apple Computer का निर्मान Mac Platform पर आधारित था जो की Motorola की Chips और Apple के Operating System Mac OS पर आधारित था इसी प्रकार IBM द्वारा निर्मित, Personal Computer, Intel द्वारा निर्मित Chips और MS-DOS Operating System पर आधारित था आज के PC Windows आधारित Operating System का अपयोग करते हैं जो DOS की कई मूल अफधारणाओं को शमिल करता है आज उपयोग में कई अलग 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 प्रकार के Operating System हैं उन्हें Personal Operating System, Network Operating System और Handheld Operating System के रूप में वर्गी क्रिप्ट किया जा सकता है आईए अब हम कुछ प्रचलित Operating Systems के बारे में चर्चा करते हैं Unix Unix एक Network Operating System है जो विभिन प्रकार के PC, Mainframe और Workstation पर चलता है Internet Servers पर यही Operating System इंस्टॉल रहता है Unix पहला Operating System था जो Multitasking को सपोर्ट करता था बड़े-बड़े Organizations Unix Operating System को ही प्रिफर करते हैं दूसरा Operating System है Linux यह भी एक Network Operating System है यहां Command Line Interface का इस्तमाल करता है तथा Windows Operating System से ज़्यादा Stable माना जाता है Macintosh OS यहां एक Personal Operating System है जो की Graphical User Interface पर आधारित है यहां Operating System सिर्फ Apple Computer पर चलता है Microsoft Windows 95, 98 और XP यहां Operating Systems Personal एवं Network दोन जगे इस्तमाल किये जाते थे यहां Operating System Internet Browsing में सक्षम थे यहां Microsoft द्वारा विक्षित Windows के पुराने संस्क्राण है तथा इन में से कोई भी अब प्रचलान में नहीं है Microsoft Windows एवं Microsoft 2000 Microsoft द्वारा विक्षित यह Network Operating System प्रचा जा सकता था Microsoft Windows Mobile 7 यहां Operating System Cell Phone और Handheld Devices के लिए विक्षित किया गया है तथा यहां अन्य Microsoft Software के साथ आसानी से संगठित हो सकता है आईए अब हम चर्चा को आगे बढ़ाते हुए Operating System द्वारा संपादित किये जाने वाले प्रमुक कारियों का विर्वलन प्रस्तुत करेंगे पहला महत्तूपून कारिय जो कि Operating System द्वारा संपादित किया जाता है वो है Computer के संसाधनों का प्रबंधन Operating System, Computer के Hardware और Application Software प्रोग्राम जैसे Word Processing, Spreadsheet और Database Package के बीच समवाद सेतु का कारिय करता है उधारन के लिए यदि आप Excel में एक Document पर काम कर रहे हैं और आप Document को Print करना चाहते हैं तो आप केवल Tool Bar पर Print बटन दबाना है Excel, Document को Print करने के लिए एक Printer का Chain करने के लिए Operating System को निर्दरिशित करेगा Operating System तब Computer को सुचित करता है कि Document प्रिंट करने के लिए relevant प्रोग्राम में डेटा और इंस्ट्रक्शन भेजना शुरू करें Operating System इसके लिए Application Program और Hardware के बीच Interface के रूप में कार्य करता है Operating System दबारा संपाधित किया जाने वाला दूसरा प्रमुक कार्य है Files और Memory का प्रबंधन Operating System कम्प्यूटर पर सभी फाइलों को मैनेज करता है तथा यहाँ उन Memory Location को चिन्नित रखता है जहाँ पर प्रोग्राम्स और डेटा कम्प्यूटर की Memory में स्टोड होते है उधारन के लिए जब आप एक फाइल को खोलते हैं जिसे Hard Drive पर स्टोर किया गया है तो आप पहले कम्प्यूटर को फाइल खोजने के लिए निर्देश दे रहे हैं और फिर इस फाइल को खोलने का ऑपरेटिंग सिस्टम आपको सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेज में स्टोड फाइलों को असानी से ढूनने में मदद करता है कुछ अन्य फाइल मेनेजमेंट कारियों में कॉपी करना, मिटाना, रीनेमिंग और फाइल का बैकप करना शामिल है ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा संपाधित किया जाने वाला तीसरा प्रमुक कार्य है कम्प्यूटर में सिक्योरिटी का प्रबंधन कम्प्यूटर नेटवर्क और बड़े कम्प्यूटर सिस्टम में प्रत्य यूजर को कम्प्यूटर सिस्टम को एक्सेस करने के लिए यूजर आईडी और पासवर्ट दिया जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम इन सभी यूजर के नामों का एक रेजिस्टर रखता है ताकि valid username और password वाले लोग ही system को access कर सकें यह hacker और अनाधिकरित वेक्तियों द्वारा computer तक पहुँच को रोकता है operating system सभी user का log भी maintain करता है जिसमें वह user का login का समय user द्वारा computer का उप्योग करने की time तथा उनके द्वारा किये गए कारियों का ब्योरा रखता है सुरक्षा उलंगनों और संसाधनों के दुर्पयों को देखने के लिए administrator computer log को देख सकते हैं operating system द्वारा समपादित किया जाने वाला चौथा प्रमुक कारिय है computer पर एक समय पर execute होने वाले सारे programs का कारिय प्रबंधन एक computer कई कारिय को एक साथ समपादित कर सकता है जिसे multitasking कहा जाता है multitasking एक ही समय में एक से अधिक program चलाने के लिए computer की शमता को कहते हैं उधारन के लिए एक user अपनी computer पर email टाइप करना और संगीत सुनना एक साथ समपादित कर सकता है network के मामले में multi user operating system एक से अधिक user को एक ही समय में एक ही data तक पहुशने के अनुमती देता है यह सभी एक ही समय पर चलने वाले webin application का प्रबंधन operating system द्वारा ही किया जाता है operating system द्वारा संपादित किया जाने वाला पांचवा प्रमुक कारिया है user interface उपलब्द कराना user को computer से इंट्रेक करने में मदद करता है अब तक की चर्चा में हमने operating system के विभिन प्रकारों एवं उनके द्वारा संपादित किया जाने वाले प्रमुक कारियों के चर्चा की अगले lecture में हम user interface के बारे में भी विस्तार से चर्चा करेंगे नमस्कार